बीते हुए का जिक्र न करना, आने वाले समय की फिक्र न करना, बस वर्तमान में रहना। हवाओं से कह दो, हवाओं से कह दो अपनी औकात में रहें, हम परों से नहीं हौसलों से उड़ते हैं। थोड़ी देर हम जीवन यात्रा में उतरे। इस यात्रा में जो भी अंतस में गया वो कृत कृत्य होकर आया, वो भरपूर जिया, वो पूर्ण पूर्ण स्वस्थ हो गया। अपने स्वभाव की ओर बढ़ना, बहुत जी लिए हम मन की दुनिया में। अब थोड़ा इस शाश्वत संगीत की ओर आना, मन से हटकर, विचारों से हटकर, अपने शिव नेत्र में यानी अपनी अवेयरनेस में आना। मन के छलावे में आकर सारा जन्म यूं ही गुजरा जा रहा है, थोड़ा सा बचा है, इसे अपने प्रभु के हाथ दे देना। माइंड के हाथों बहुत लुट गया। तुम जगह मगाते हुए जीना। नेक्स्ट श्लोक में कहा गया, परमेश्वर मनुष्य के न तो कर्तापन की, न कर्मों की और न कर्म फल के संयोग की ही रचना करते हैं, किंतु स्वभाव ही बरत रहा है। इसे ध्यान से समझना। यहाँ लोगों की सामान्य धारणा है कि भगवान कर्म करवाते हैं और वैसे सांख्य योगी होकर चलना या कर्म योगी होकर चलना ये हमारे हाथ में है, भगवान के हाथ में नहीं। भगवान ने तो जब इस जगत का निर्माण किया, जगत, जगदीश्वर और जीव, यानी जगदीश्वर ने जब इस जगत का निर्माण किया तो जगत के अंदर द्वैत की रचना की। अच्छा बुरा, हर्ष शोक, शुभ अशुभ, पाप पुण्य, ये सारी रचना जगदीश्वर ने की है जगत के अंदर। लेकिन उसी जगत में उसने एक और वस्तु को क्रिएट किया, जीव को इस जगत से अलग रखा। ईश्वर ने कहा जीव का अपना चुनाव है कि वो द्वैत में से क्या चुनना चाहता है। द्वैत तो जगत है, इस द्वैत में से उसे क्या चुनना है, जीव इसके लिए बिल्कुल स्वतंत्र है।
ईश्वर कह रहे हैं, मैंने इस जगत में क्रोध को भी रखा, क्षमा को भी रखा, लेकिन जीव को क्रोध और क्षमा दोनों से स्वतंत्र रखा है कि उसका चुनाव क्या है। क्रोध को चुनना है या क्षमा को चुनना है, ये दोनों में से कुछ न चुनकर मात्र प्रेम में स्थित रहना है। ये चुनाव जीव का स्वयं है। इसीलिए सारा जगत मेरी माया के प्रकोप में चल रहा है, क्योंकि जगत द्वैत से मुक्त नहीं होने वाला। जीव चुनाव करते करते सही डायमेंशन पर जा सकता है। तुम्हें किस मार्ग से चलना है ये निर्णय भगवान नहीं करते, ये निर्णय तुम्हें स्वयं करना है। चुनाव का अधिकार तुम्हारा है। ईश्वर मनुष्य को कर्म करने की प्रेरणा नहीं देता, ईश्वर मनुष्य को चुनाव का अधिकार देता है। द्वैत है जगत में, डुअलिटीज हैं, लेकिन जीव स्वतंत्र है, ये बात ध्यान रखना। कर्म में कर्तापन ईश्वर नहीं कराता, तुम्हारा अहंकार कर्म कराता है। तुम कहते हो मैंने क्षमा किया, मैंने क्रोध किया। ध्यान रहे, दोनों ही माइंड की चॉइसेस हैं। अहंकार है। अगर माइंड और बुद्धि को तुमने मैं मान लिया तो अहंकार आएगा ही आएगा। कर्म की चॉइस भी तुम्हारी अपनी रुचि करा रही है, तुम्हारे अपने मूड्स, कभी ये कभी वो। तो कर्म फल फिर भगवान कैसे दे सकते हैं? तुमने जो भी कर्म किया उसी का फल तो मिला, बस लीला चल रही है। ईश्वर ने कुछ कायदे, कुछ रूल्स बनाए, उन्हीं को कर्म सिद्धांत कहते हैं। ईश्वर ने खेल की रचना की है। अगर तुम ईश्वर की शक्ति को, उसकी लीला को समझ जाते हो तो खेल खेलने में बहुत मजा आता है, प्रसन्नता होती है। भले ही तुम हारो, कभी विपरीत परिस्थितियां भी आ जाती हैं, लौकिक दुख भी आता है, तो कहाँ तक आता है? केवल तुम्हारे शरीर तक, मन तक। भले ही बुद्धि को खराब कर जाए, पर हम रूल्स को अच्छी तरह जानते हैं कि मैं मन नहीं हूँ, मैं ईश्वर नहीं, मैं बुद्धि नहीं। फिर इस खेल को खेलने का मजा ही अलग है, वो नशा ही अलग है।
निगाहों में तुम हो, ख्यालों में तुम हो, ये जन्नत नहीं है तो फिर और क्या है।
बस उस दर्द से ही ये गीता या कहो गीत उतर कर आता है।
यानी जिसे समझ आ गया है कि जब सूर्य का उदय होता है तो सृष्टि में अच्छे और बुरे दोनों प्रकार के कर्म होते हैं। लेकिन क्या हम इस बात से कह सकते हैं कि अच्छे और बुरे कर्म सूर्य ने कराए? इसी प्रकार आत्मा की ज्योति परमात्मा की ऊर्जा के कारण जीव का अंतःकरण अच्छे और बुरे की योजना करता है। लेकिन हम ये कैसे कह सकते हैं कि उसे आत्मा ने करवाया? बस जन्मों जन्म का यही अज्ञान है। आत्मा है। आत्मा की चारों ओर अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश और आनंदमय कोश है। लेकिन जो भी चॉइसेस का काम चल रहा है वो हमारे मनोमय कोश और विज्ञानमय कोश के अंदर चल रहा है। उसके लिए हम ये नहीं कह सकते कि भीतर जो आत्मा रूपी सूर्य पड़ा है उसने ये चॉइसेस कराई है। नहीं, उसकी प्रेजेंस में मन और बुद्धि चॉइस करती है, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि उसने चॉइस करवाई। यही है तत्व दृष्टि। इतना भेद डालना होगा तभी कार्य होगा। नेक्स्ट में कहा गया जब मन बुद्धि उघड़ती है तब उसका परिणाम क्या होता है? जिसका मन द्रुपद हो गया है, दद्रुप, यानी अब अपना अहंकार, ईगो, मन, बुद्धि शरीर से नहीं जोड़ता और मैं से जोड़ता है, इसे दद्रुप कहा जाता है। यानी जो तुम हो उससे अपने आप को जोड़ना। तुम्हें शरीर मिला, मन मिला, बुद्धि मिली, ये तीनों साधन मिले हैं, लेकिन इन साधनों में मैं पना ना जोड़कर जो इन साधनों के पार दृष्टा है, जो आत्मा है, उससे मैं पना जोड़ता है, इसे दद्रुप कहा। दूसरी, जिनकी बुद्धि दद्रुप हो गई है, यानी हम सबके पास इतनी तो बुद्धि है कि मैं ये किताब नहीं हूं, मैं ये नहीं हूं, एंटायर बॉडी। थोड़ा और पीछे चलो, पहला शरीर है, दूसरा साधन तुम्हारा माइंड, तीसरा इंटेलेक्ट, लेकिन मैं ये भी नहीं हूं। मैं इन तीनों के पीछे जो चैतन्य सत्ता पड़ी है वो मैं हूं। ऐसे एकाकी भाव में जो रहता है वह फिर पुनरावृत्ति को प्राप्त नहीं होता, यानी उसका जन्म मरण नहीं होता। जन्म किसका होता है? बार बार मन का, बुद्धि का, शरीर का बार बार आवागमन होता है। ये सत्ता तो मात्र जानती है और कुछ काम नहीं करती। तो जिसने बुद्धि से एक बार ये निर्णय ले लिया कि मैं ये शरीर नहीं, मन नहीं, वो कर्म तो फिर भी करेगा, लेकिन वो फल की आशा से रहित करेगा। बस इतना समझ जाओ। पहले बुद्धि में ये निर्णय कर लो कि मैं आत्मा हूं, बाकी सारे मेरे सहयोगी हैं।
इस जीवन के अंदर बस मैं अब काम करूंगा निष्काम होकर, राग द्वेष से रहित होकर और कर्तापने के अहंकार नहीं से, और इस समष्टि के कल्याण के लिए होगा जो भी काम होगा। इसीलिए अब मुझे बार बार गर्भ में नहीं आना पड़ेगा। बस बुद्धि से निर्णय करना है। शरीर और मन से तुम्हें कर्म करना है, लेकिन इसकी क्वालिटी क्या होगी? आप स्वयं अनुभव करोगे उस शक्ति को, उस शांति को, भीतर के पीस को। ज्ञानीजन चाहे वो योग दृष्टि से चले चाहे सांख्य दृष्टि से, ये ज्ञानीजन विद्या युक्त होते हैं, यानी विवेक पूरा पूरा होता है, सत का असत का। ये नहीं कि उन्हें कौन सा शास्त्र आता है या नहीं आता, उनके पास ये विद्या होती है कि ये मन, बुद्धि, शरीर ये असत है, आत्मा सत है। इस विद्या को वो अच्छी तरह से जानते हैं, वे विनय युक्त होते हैं। उनको जब सभी में परमात्मा दिखता है तो आक्रोश कैसे आ सकता है? अकड़ और अहंकार में नहीं होते वे। ये सभी में आत्मा को ही मुख्य करके देखते हैं, ये पर्याय को नहीं देखते। ये समदर्शी कैसे हुआ जाता है? समदर्शी यानी सब में समान दिखे। तुम कहते हो हमें तो ये योग्यता ही नहीं आती, ऐसी आंखें और ऐसा दिमाग भगवान ने दिया है कि जजमेंट ही करता रहता है। आप किसी को भी देखकर जब जजमेंट करते हो तो किसको देखकर की उसके शरीर को या मन बुद्धि को देखकर जजमेंट की, तो समझना इसे। जब दूसरों के दुख को देखकर मन दुखी हो, तुम्हारी ये संवेदनशीलता आई तो ये तुम्हें समदर्शी बनाने में हेल्प करेगी। समदर्शी बने बिना तुम सांख्य दृष्टि के परिणाम को नहीं समझ पाओगे। जिसके भीतर ये संवेदनशीलता आई है वो ज्ञानियों की सभा में जाकर आनंदित होने की संभावना रखता है, क्योंकि ये तरंग उठने का काम तुम्हारे भीतर में होगा, अंतस में होगा। भीतर के यंत्र को जागृत करना होगा। तुम्हें कितना महत्वपूर्ण टूल दिया गया हृदय, लेकिन तुम ज्ञानी को देखकर कभी तरंगित ही नहीं हुए। लोग बुद्ध की दशा को देखकर ही आत्मज्ञान को उपलब्ध हो जाते हैं, शब्दों के साथ नहीं, बल्कि मौन में। मौन में तरंगित होना सीखो। इस टूल को चेंज करके, यानी फोर पॉइंट्स हैं जो तुम्हें भीतर से जागृत करेंगे। दूसरों के दुख के वेदन से अपने आप स्वयं वेदन में जाना पॉसिबल है कि नहीं? इसका परिणाम यह होगा तुम उनके लिए कुछ करने की सोचोगे, एकदम समष्टि के कल्याण की भावना भर गई। दूसरा, स्वयं का हित और अहित करने वालों के प्रति भी कल्याण की भावना से भरना और पुरुषार्थ। तीसरा, स्वयं से अनजान और अपरिचित लोगों के लिए भी कल्याण की भावना। चौथा, उनके आचरण में विविधता होती है, यानी कभी भक्ति, कभी सत्संग, कभी स्वयं की साधना, कभी पाठ, लेकिन तुम्हारा आशय नहीं बदलता और तभी तुम उस ऊर्जा को महसूस कर पाते हो। जाके रहना, वो ऊर्जा अभी महसूस हो रही है क्या?
नज़र को बदलो, नज़र को बदलो तो नज़ारे बदल जाते हैं, सोच को बदलो तो सितारे बदल जाते हैं। कश्तियां बदलने की ज़रूरत नहीं, दिशा को बदलो, किनारे खुद ब खुद बदल जाते हैं। जागे रहना अंतस में।